Hello guys, welcome to AG Media News. तो गाइस आज हम बात करेंगे ब्लैक विडो से रिलेटेड काफ़ी कमाल के अपडेट के बारे में, बात करेंगे कुछ एक्स्ट्रा अपडेट के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि अपडेट काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। आपने मैन इन ब्लैक का पार्ट 1 पार्ट 2 देखी होगी तो आपको पता होगा एजेंट जेड का जो कैरेक्टर था वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का था और पार्ट 1 पार्ट 2 से इन्हें काफ़ी ज़्यादा पहचान मिली। इनका जो ऑफिशियली नेम है रिप टर्नर नाम है। अब वो इस दुनिया में नहीं रहे हैं, उनका निधन हो चुका है और then करीब वो 88 साल तक के जिए थे। तो then इनका कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा था और लोग काफ़ी ज़्यादा अब इन्हें मिस कर रहे हैं। तो मैं तो ये कहना चाहूँगा कि इनकी आत्मा को शांति मिले। अब बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो अभी हाल ही में ब्लैक विडो मूवी जो कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की अपकमिंग मूवी है 2020 की, ये San Diego Comic-Con में इसका फर्स्ट लुक या फर्स्ट टीजर कह सकते हो या फर्स्ट ट्रेलर या फर्स्ट कौन सा पार्ट लॉन्च हो सकता है और then पता चल सकता है कि हमें ब्लैक विडो में और क्या क्या देखने को मिल सकता है। तो ये फर्स्ट लुक हमें नेक्स्ट वीकेंड में देखने को मिलने वाला है San Diego Comic-Con में, क्योंकि San Diego Comic-Con जुलाई के महीने में है। अब बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो अवतार और एवेंजर एंड गेम के बीच काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त कंपटीशन चल रहा है और सिर्फ टुडे की रिपोर्ट जो आज की है सिर्फ 15 मिलियन का फ़र्क रह गया है। और then fans काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं और चाहते भी हैं कि अवतार और एवेंजर एंड गेम के बीच में जो कंपटीशन है वो जल्दी से ख़त्म हो जाए और एवेंजर एंड गेम विनर हो जाए। Then बात करते हैं अगले अपडेट के बारे में जो कि काफ़ी कमाल का है। सैम विल्सन जो कि यानी फैल्कन का रोल प्ले करते हैं, उन्होंने अभी हाल ही में बताया कि जो रूमर फैला था कि मैं स्पाइडरमैन मूवी में आ रहा हूँ वो एक्चुअल में रियल में एक रूमर ही था। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट ऐसा नहीं था कि मैं उस मूवी में आने वाला हूँ। Then उसी के साथ मिस्टीरियो के कुछ कॉन्सेप्ट आर्ट लॉन्च हुए हैं 4, जो कि काफ़ी कमाल के हैं और काफ़ी फैंस का कहना है कि जो कॉन्सेप्ट आर्ट लॉन्च हुए हैं जिसमें कि सेकंड वाला काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और then यही same to same comic book में भी था। तो मेरे हिसाब से आपको कौन सा अच्छा लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। उसके साथ एंटरटेनमेंट वीकली ने IT chapter के 2 कवर लॉन्च करें जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं। अगर उन दोनों कवर को आगे ऊपर नीचे जोड़ दिया जाए तो ये कवर कुछ इस तरीके से दिखेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और then इस मूवी का मैं काफ़ी बड़ा सीरीज़ का फ़ैन भी हूँ, तो इंतज़ार कर रहा हूँ कि कुछ San Diego Comic-Con में हमें देखने को मिले ज़बरदस्त। उसी के साथ अगला अपडेट है काफ़ी कमाल का स्पाइडरमैन से रिलेटिव। तो स्पाइडरमैन में एक ईस्टर एग देखने को मिला काफ़ी कमाल का कि जब फ्लैश स्पाइडरमैन को फॉलो करता है और स्पाइडरमैन फ्लैश को फॉलो करता है, एक ऐसा सीन आया था बीच में, तो उसका इंस्टाग्राम जो यूज़र है फ्लैश का वो है स्पाइडी नंबर 1 फैन, जो कि बहुत बड़ी बात है। और then जब आप पे इसका ब्लू रे प्रिंट आ जाएगा तो आप और इजीली इसे देख पाओगे। Then उसी के साथ अगला अपडेट है काफ़ी कमाल का फैल्कन विंटर सोल्जर वाली सीरीज से। तो ये एक टीवी न्यूज़ है जो कि आप सब फैंस को खुश कर देगी। जॉन विक के राइटर काम कर रहे हैं इस सीरीज़ के ऊपर और then उन्होंने ऑफिशियली बताया कि जैसे मैंने और मूवी डायरेक्ट करी है मैं अपनी पूरी जी जान लड़ा दूंगा इस सीरीज़ के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि हॉट स्टार आप सब डाउनलोड करके रख लीजिएगा और डिज्नी प्लस का सब्सक्रिप्शन तो हम ले नहीं पाएंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हैवी है, तो उम्मीद करते हैं कि ये हिंदी में तो सीरीज़ आएगी, पर बेटर होने वाली है क्योंकि इसमें जॉन विक के राइटर काम कर रहे हैं। Then उसी के साथ अगला अपडेट है काफ़ी कमाल का। तो अभी हाल ही में कुछ इमेजेस लॉन्च हुई हैं ID chapter की 3, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं और then character काफ़ी ज़्यादा बिल्कुल सेम टू सेम उन जैसे ही लग रहे हैं, भले ही थोड़ा डिफरेंस है पर मज़ा आने वाला है इस मूवी का। और then उसी के साथ जब किसी कैरेक्टर को मूवी नहीं मिलती है तो उसकी बॉडी पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो जी जेसन मोमोआ ने साबित करा। तो जेसन मोमोआ की अभी हाल ही में एक सोशल मीडिया पिक वायरल हो रही है जिसमें कि उन्हें अभी तो कोई मूवी नहीं मिली है और उनके 6 पैक्स अब पूरे गायब हो चुके हैं। तो इससे पता चलता है कि किसी एक्टर को जब मूवी नहीं मिलती है तो उसका क्या हाल होता है। Then उसके साथ जस्टिस लीग की ज़ैंडर कट की एक बिहाइंड the scene जिसमें कि बेन अफ्लेक यानी कि बैटमैन और साइबॉर्ग हमें देखने को मिले हैं। तो मेरे हिसाब से अगर ज़ैंडर कट की एक मूवी भी बना दी जाए तो वो भी शायद सुपरहिट चली जाए। जॉस विडो ने वास्तव में मूवी की रेड़ मार के रख दी है। उसके साथ सैमुअल जैक्सन का अपडेट आया है कि वो अपकमिंग मूवी 100 में आ रहे हैं। ये एक ऐसी मूवी सीरीज है जिसमें लोगों को मारा काटा पीटा जाता है। आपको कैसा लगता है ये मूवी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगला अपडेट है काफ़ी कमाल का स्टॉर्म राइट का, जो कि अपकमिंग मूवी सुसाइड स्क्वाड में आ रही है, जो कि डीसी यूनिवर्स की मूवी है। उसी के साथ एक और कास्ट हुई है अभी हाल ही में दी इंटरनल्स मूवी में मिली बॉबे, जो अभी हाल ही में इंटरनल्स मूवी में कास्ट करी गई है। अब कौन सा कैरेक्टर रोल प्ले करने वाली है ये कंफर्म नहीं हुआ है। Then empire magazine ने जोकर का एक और लुक लॉन्च करा था जो कि बैक साइड से, पर लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। Then ये मूवी कैसी जाती है फ्यूचर में अभी ये भी कुछ ऐसा डिसाइड नहीं है। तो गाइस कैसा लगा अपडेट, कैसा लगा वीडियो? अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हो तो मेरे चैनल को Subscribe करें, Facebook पे देख रहे हो पेज को लाइक करें। रियली में आपको जो वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करो। जो बंदे इस वीडियो को नहीं देखे हो या तो उस पर थैनोस के हाथ मारो या पैर मारो, पर और कुछ मत मानना। बाय बाय, जा रहा हूँ।